Good afternoon friends, आज हम लोग देखेंगे इंट्रोडक्शन टू QUANTUM MECHANICS। इसका हम लोग देखेंगे LECTURE 1। इसमें हम लोग समझने की कोशिश करेंगे कि QUANTUM MECHANICS क्या होता है और उसको कैस किस तरीके से समझा जा सकता है। ठीक है, सबसे पहले इसका इंट्रोडक्शन देखते हैं। जो नाइनटीन सेंचुरी थी उसके बिगिनिंग में न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन जो थे, वो न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन जो है वो काफ़ी यूजफुल थे, जिससे कि हम लोग किसी भी मैक्रोस्कोपिक सिस्टम की या पार्टिकल की प्रॉपर्टीज़ को डिटरमाइन कर सके। लेकिन जो स्टडीज़ बेस्ड थी न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन पर, उसको हम लोग बोलते थे क्लासिकल मैकेनिक्स। अभी यहाँ पर एक बात हमको नोट डाउन करनी पड़ेगी कि अभी हम लोग जी रहे हैं ट्वेंटी या फिर ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में। यहाँ पे बात हो रही है नाइनटीन सेंचुरी की, जहाँ पर न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन जो थे वो काफ़ी यूजफुल थे, जिससे हम लोग मैक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स की जो प्रॉपर्टीज है उसको डिटरमाइन कर सकते थे। और इसका जो नाम था वो नाम था क्लासिकल मैकेनिक्स। उसके बाद देखिए क्या होता है। अभी ये जो लॉस थे वो यूजफुल थे, जिससे हम लोग प्रॉपर्टीज एक्सप्लेन कर सकते थे मैक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स की। यहाँ पर मैक्रोस्कोपिक पार्टिकल लिखा गया है। मैक्रोस्कोपिक का मतलब जो हम लोग आंखों से देख सके या फिर जिनकी साइज बड़ी होती है, जिनकी जो स्पीड रहेगी मूव होने की वो स्पीड बहुत कम होती है as compare to speed of light. देखिए यहाँ पर मैक्रोस्कोपिक मतलब बड़े साइज के, और जिनकी स्पीड बहुत ज़्यादा कम होगी स्पीड ऑफ लाइट से। लेकिन जब इन लॉज को देखिए, अभी इनको जो लॉज लागू होते हैं वो लॉज जब हम लोगों ने अप्लाई करने की कोशिश की माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल के लिए, माइक्रोस्कोपिक मतलब जो बहुत छोटे साइज के हो, फॉर एग्जांपल इलेक्ट्रॉन्स जिनकी स्पीड बहुत ज़्यादा होती है, जिनकी वेलोसिटी बहुत ज़्यादा होती है as compare to velocity of light. इसका मतलब इसको हम लोग कंपेयर कर सकते हैं वेलोसिटी ऑफ लाइट के साथ। तो यह ये जो लॉज थे क्लासिकल मैकेनिक्स के लॉज या फिर न्यूटन्स के लॉज, उसको हम लोग अप्लाई नहीं कर सकते थे। इस वजह से उसका जो बिहेवियर है उन पार्टिकल्स का वो हम लोग करेक्टली एक्सप्लेन नहीं कर सकते थे। अब यहाँ पर हम लोग जोक नहीं सुनाने वाले। यहाँ पे हमको हाथी दिख रहा है, चींटी भी दिख रही है, लेकिन ये जोक नहीं है। देखिए क्यों, क्योंकि यहाँ पर एक क्वेश्चन अराइज होता है, क्लासिकल मैकेनिक्स था तो QUANTUM MECHANICS की ज़रूरत क्यों पड़ी या QUANTUM CHEMISTRY की ज़रूरत क्यों पड़ी? क्योंकि इसका आंसर वहीं पे छुपा हुआ है। देखिए क्या लिखा है, चींटी के ऊपर लिखा है आई एम QUANTUM MECHANICS, हाथी के ऊपर लिखा है आई एम क्लासिकल मैकेनिक्स। यहाँ पे हम लोग अगर कंपैरिजन की बात करते हैं तो हाथी चींटी से कई गुना बड़ा होता है, लेकिन प्रॉब्लम क्या होती है, बड़े का कुछ फायदा नहीं मिलेगा। क्योंकि यहाँ पर क्या प्रॉब्लम आ रही है, अगर हम लोग दो मंजिला इमारत से हाथी को नीचे फेंकते हैं तो हाथी मर जाएगा, लेकिन चींटी को हम लोग दस मंजिला इमारत से भी अगर नीचे फेंकते हैं तो चींटी को कुछ नहीं हो सकता। इसका मतलब चींटी के लिए जो लॉज अप्लीकेबल है वो हाथी के लिए अप्लाई नहीं हो सकते, और हाथी के लिए जो लॉज अप्लीकेबल है वो चींटी को अप्लाई नहीं कर सकते। इसीलिए हम लोग जो बड़े साइज के पार्टिकल्स है उनको अप्लाई करेंगे क्लासिकल मैकेनिक्स, और जो छोटे पार्टिकल्स है जो आंखों से दिख नहीं सकते, जिनकी साइज बहुत ज़्यादा माइक्रो टाइप की होगी, उनको हम लोग अप्लाई करेंगे QUANTUM MECHANICS। देखिए कैसे क्लासिकल मैकेनिक्स हम लोग अप्लाई कर सकते हैं सिर्फ मैक्रोस्कोपिक सिस्टम के लिए या फिर मैक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स के लिए, क्योंकि यहाँ पर हम लोग क्या प्रेडिक्ट कर सकते हैं, पोजीशन और मोमेंटम एक्यूरेटली प्रेडिक्ट कर सकते हैं ऐसे सिस्टम्स के लिए। बट हम लोग इसको मेजर नहीं कर सकते किसके लिए, माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स के लिए, क्योंकि उनकी स्पीड जो रहेगी बहुत ज़्यादा हाई रहेगी। अगर हाई स्पीड है तो उनकी पोजीशन और मोमेंटम हम लोग एक्यूरेटली मेजर नहीं कर सकते, डिटरमाइन नहीं कर सकते। तो जो हाइजेनबर्ग नाम का साइंटिस्ट था उसने ये बताया, उसने खुद का प्रिंसिपल रखा जिसका नाम है हाइजेनबर्ग्स अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल, और उसने बताया कि it is impossible to determine the position as well as velocity of microscopic particles accurately and simultaneously. इसका मतलब उसने बताया कि हम लोग अगर किसी छोटे पार्टिकल की, माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल की पोजीशन और वेलोसिटी को अगर साइमल्टेनियसली मेजर करने की कोशिश करेंगे तो वो एक्यूरेट नहीं आएगी, और अगर एक्यूरेटली मेजर करने की कोशिश करेंगे तो साइमल्टेनियसली मेजर नहीं कर पाएंगे। अभी देखिए जो क्लासिकल मैकेनिक्स है उसने क्या कंसीडर किया है कि जो एनर्जी रहेगी वो एनर्जी एब्जॉर्ब होगी या फिर इमिट होगी कंटिन्यूअस मैनर में। इसका मतलब कंटिन्यूअस मैनर का मतलब उसमें बीच में कहीं भी ब्रेक नहीं आएगा। लेकिन जो प्लैंक की थ्योरी है उस थ्योरी ने बताया कि जो ट्रांसमिशन होगा एनर्जी का वो होता है in the form of packets, जिसको हम लोग बोलते हैं क्वांटा। इसका मतलब यही होता है कि अगर आप दुकान में जाते हो तो आपको दुकान में बिस्किट के पैकेट खरीदने पड़ते हैं, आप सिंगल बिस्किट नहीं खरीद सकते। और क्लासिकल मैकेनिक्स का मानना यह था कि जो बिस्किट्स मिलेंगे वो कितने भी क्वांटिटी में खरीद सकते हैं, लेकिन प्लैंक्स बोलता है कि जो बिस्किट्स हैं हम लोग को पैकेट के फॉर्म में ही खरीदने पड़ेंगे। अभी कुछ इंपॉर्टेंट फिनोमिनन जो है जो क्लासिकल मैकेनिक्स नहीं एक्सप्लेन कर पाया वो हम लोग डिटेल में स्टडी करेंगे। अभी ऐसा क्यों? क्योंकि अगर कुछ नई थ्योरीज हमको इंप्लीमेंट करनी है तो उसके लिए पुरानी थ्योरीज के कुछ ना कुछ ड्रॉबैक्स निकालने पड़ते हैं, कुछ ना कुछ खामियां ढूंढनी पड़ती है, जो खामियां हम लोग इसमें स्टडी करेंगे। जिसका मतलब होता है कि क्लासिकल मैकेनिक्स को QUANTUM MECHANICS ने डोमिनेट कर दिया कि इस केस में सिर्फ माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स की केस में। अभी देखिए ब्लैक बॉडी रेडिएशन सबसे पहला कंसेप्ट है। ब्लैक बॉडी रेडिएशन का मतलब क्या होता है? देखिए जब भी कोई रेडिएशन किसी बॉडी पर गिरता है तो उसका कुछ पार्ट, रेडिएशन का कुछ पार्ट एब्जॉर्ब हो जाएगा और कुछ पार्ट जो है रेडिएशन का वो रिफ्लेक्ट हो जाएगा। देखिए दो हिस्सों में बढ़ गया है, इंसिडेंट होने वाला रेडिएशन कुछ क्वांटिटी में एब्जॉर्ब हो गया और कुछ क्वांटिटी में रिफ्लेक्ट हो गया। हाउएवर कुछ ऐसी बॉडीज भी होंगी जो बॉडी पूरा का पूरा एब्जॉर्ब कर लेगी, the entire radiation देखिए क्या लिखा है, the body which absorbs the entire radiation incident on it is called as a perfectly black body. देखिए क्या बोला है, ऐसी बॉडी जो सारा का सारा रेडिएशन उस पर गिरने वाला पूरी तरीके से एब्जॉर्ब कर लेगी, उसको हम लोग बोलेंगे परफेक्टली ब्लैक बॉडी। लेकिन साथ ही साथ क्या बोला गया देखिए, परफेक्टली ब्लैक बॉडी ये सिर्फ गुड एब्जॉर्बर ही नहीं होगा तो गुड इमिटर भी होगा। इसका मतलब वो जितनी हीट एब्जॉर्ब करेगी उतनी ही हीट उसको क्या करते रहना पड़ेगा, इमिट करते रहना पड़ेगा। इन दो चीज़ों की तरफ हम लोग अच्छे से ध्यान देंगे कि जितनी हीट एब्जॉर्ब होगी परफेक्टली ब्लैक बॉडी में उतनी ही हीट उसको क्या करना पड़ेगा, इमिट करना पड़ेगा। अभी लेकिन अभी प्रॉब्लम यहाँ पर आती है, परफेक्टली ब्लैक बॉडी नेचर में एग्जिस्ट नहीं करती है। इसका मतलब ऐसा नहीं हो सकता कि हम लोग उसको कंसिडर नहीं करेंगे। तो प्रैक्टिकल पर्पस के लिए हम लोग एक हॉलो स्फीयर ले सकते हैं जिसको कोट करेंगे अंदर की तरफ लैंप ब्लैक या फिर प्लेटिनम ब्लैक। अगर आप लोगों ने फिजिक्स पढ़ा होगा ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में तो आपको ये स्फीयर वाला वो छोटा सा एग्जाम्पल याद आ रहा होगा, जो हॉलो स्फीयर लेते हैं हम लोग, उसके अंदर की साइड में लैंप ब्लैक या फिर प्लेटिनम ब्लैक से कोट कर लेते हैं। तो जो गुड एग्जाम्पल होता है किसका, approximation to perfectly black body. इसका मतलब इसको हम लोग परफेक्टली ब्लैक बॉडी तो नहीं बोल सकते, लेकिन ये गुड अप्रोक्सीमेशन है, इसका मतलब उसके लगभग उसके कैरेक्टरिस्टिक दिखाएगा। तो देखिए इसमें क्या होता है, इसमें एक छोटा सा एपर्चर होता है। एपर्चर मतलब जहां से लाइट या फिर रेडिएशन एंटर कर सकता है एक साइड में, और उसके अपोजिट साइड में जो है एक कोनिकल प्रोजेक्शन रहेगा। अभी कोनिकल प्रोजेक्शन क्यों रहेगा, क्योंकि अगर लाइट वहां पे एंटर करता है तो सामने का सरफेस लाइट को एग्जैक्टली परपेंडिकुलर होगा, जो लाइट को या रेडिएशन को पूरी तरीके से रिफ्लेक्ट कर देगा। उस रिफ्लेक्शन को टालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, वहां पर कोनिकल प्रोजेक्शन लेंगे जो बैकवर्ड रिफ्लेक्शन जो है उसको कैंसिल कर देगा एपर्चर की तरफ, but should get reflected multiple times inside the body. यहाँ इसका मतलब क्या होगा, यहाँ पर जो रेडिएशन बॉडी के अंदर एंटर हो रहा है वो मल्टीपल टाइम्स रिफ्लेक्ट होगा, हर बार 90 से 95% के बीच में एब्जॉर्प्शन हो जाएगा रेडिएशन का, और कुछ ही मल्टीपल रिफ्लेक्शंस में वो पूरी तरीके से एब्जॉर्ब हो जाएगा। अभी देखिए यहाँ पर एग्जाम्पल बताया गया, परफेक्टली ब्लैक बॉडी की डायग्राम हम लोग देख सकते हैं। देखिए यहाँ पर इंसिडेंट रेडिएशन देखिए इस डायरेक्शन में अंदर जा रहा है, जैसे वो अंदर पहुंचा वहां पर कोनिकल प्रोजेक्शन है जिसकी वजह से वो रिफ्लेक्ट बैक नहीं हो सकता, तो इसका मतलब वो रिफ्लेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर 90% के आसपास एब्जॉर्प्शन हो जाएगा, फिर से आगे जाएगा, फिर से 90%, इसका मतलब बचा था 10%, उसका 90% अभी ब-, बचा है 1%। ऐसे करते करते कुछ ही रिफ्लेक्शंस में ये रेडिएशन पूरे तरीके से एब्जॉर्ब हो जाएगा। अभी इसका स्ट्रक्चर आप लोग देख सकते हो, ये हॉलो स्फीयर लिया है, कोनिकल प्रोजेक्शन है, इंसिडेंट रेडिएशन एपर्चर से जा रहा है, अंदर की तरफ कोटिंग की है लैम्प ब्लैक की, और इसको हम लोग बोलते हैं परफेक्टली ब्लैक बॉडी। अभी स्टीफन नाम का जो साइंटिस्ट था तो बड़ा ही इंटरेस्टिंग साइंटिस्ट था, वो सोच में पड़ गया कि भाई काली चीज़ें इतनी ज़्यादा गर्म क्यों आती है। तो इसलिए उसने क्या किया, जो ब्लैक बॉडीज रहेंगी, काली चीज़ें रहेंगी, उसको स्टडी किया, उसके रेडिएशन को स्टडी किया और उसको ऐसे दिखा कि जो अमाउंट ऑफ एनर्जी यानी अमाउंट ऑफ हीट जो रेडिएट करेगी perfectly black body per unit time per unit area, इसका मतलब उसके फिक्स एरिया के थ्रू एक सेकंड में या फिर एक मिनट में यानी पर यूनिट टाइम में कितनी हीट बाहर निकलेगी, वो हीट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहेगी fourth power of absolute temperature. Absolute temperature का मतलब उस बॉडी का खुद का टेम्परेचर होगा। यहाँ पर आपको एक बात ध्यान देनी पड़ेगी कि किसी भी बॉडी से यानी ब्लैक बॉडी से कोई भी हीट अगर बाहर निकलती है, वो heat per unit time per unit area जितनी बाहर निकलेगी वो fourth power of absolute temperature को ही प्रोपोर्शनल रहेगी। इसका मतलब हम लोग ऐसा बोल सकते हैं, heat is proportional to temperature to the power four, या फिर हम लोग अल्फा मतलब सॉरी प्रोपोर्शनलिटी का जो सिंबल है उसको हम लोग कैंसिल कर देंगे, उसको इक्वल में कन्वर्ट कर देंगे, तो हमको मिलेगा वहां पे constant multiplied by temperature to the power four. इसका मतलब देखिए क्या होता है, सिग्मा को हम लोग बोलेंगे स्टीफन्स कांस्टेंट और जो लॉ है उसको बोलेंगे Stefan Boltzmann fourth power law. देखिए यहाँ पर स्टीफन के साथ एक दूसरा साइंटिस्ट भी आ चुका है, बोल्ट्जमन। इक्वेशन को हम लोगों को याद रखना पड़ेगा, E is equal to sigma into T to the power four. अभी देखिए, this is the energy emitted by black body. देखिए यहाँ पर जो एनर्जी इमिट हो रही है वो कौन इमिट कर रहा है, ब्लैक बॉडी इमिट कर रहा है, जिसमें सिंगल वेवलेंथ नहीं होगी। सिंगल वेवलेंथ जिसको हम लोग मोनोक्रोमैटिक बोलते हैं, याद आ रहा होगा आपको, मोनोक्रोमैटिक मतलब सिंगल वेवलेंथ सिंगल कलर। लेकिन यहाँ पर क्या बोला है, it does not consist of a single wavelength but it is uniformly distributed along the spectrum. Spectrum का मतलब जो वेवलेंथ का या वेव्स का जो बैंड बनेगा, इसका मतलब वेवलेंथ का डिस्ट्रीब्यूशन होगा, उसको हम लोग बोलेंगे स्पेक्ट्रम। तो यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन रहेगा स्पेक्ट्रम में। डिफरेंट टेम्परेचर में हमको डिफरेंट स्पेक्ट्रम मिलेगा। अब यहाँ पर देखिए डिफरेंट टेम्परेचर, जैसे हम लोग टेम्परेचर चेंज करेंगे हमको स्पेक्ट्रम भी डिफरेंट मिलते जाएगा, इसका मतलब उसकी वेवलेंथ भी चेंज होती जाएगी। देखिए कैसे, कम टेम्परेचर अगर है तो रेड कलर दिख रहा है, थोड़ा सा टेम्परेचर सॉरी ब्राउन था, थोड़ा सा टेम्परेचर बढ़ाते चले जाएंगे, थोड़ा रेड की तरफ शिफ्ट हुआ। अभी देखिए येलो की तरफ शिफ्ट हो गया 5000 में, और जैसे हम लोगों ने टेम्परेचर 5500 किया तो टेम्परेचर और ज़्यादा बढ़ गया। अभी यहाँ पर देखिए वेवलेंथ, ये वेवलेंथ है 500 नैनोमीटर, 1000 नैनोमीटर, 1500 नैनोमीटर और 2000 नैनोमीटर। वेवलेंथ बढ़ती जा रही है और इस एक्सिस पे टेम्परेचर बढ़ते जा रहा है, वर्टिकल एक्सिस पे टेम्परेचर बढ़ते जा रहा है। तो जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ते जा रहा है वेवलेंथ कम हो रही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं वेवलेंथ लोअर की तरफ शिफ्ट हो रही है। अभी ऐसा क्यों हो रहा है देखिए, ये वेवलेंथ दिख रही है हमको यहाँ पे, ये रेड कलर की वेवलेंथ सबसे कम है और इधर हम लोग जाएंगे, ये आपको पता होगा इंद्रधनुष के रंग रहते हैं, V I B G Y O R, VIBGYOR जिसको हम लोग बोलते हैं। तो रेड की वेवलेंथ सबसे ज़्यादा रहेगी, यानी वेवलेंथ ऐसे शिफ्टिंग होगी, और वायोलेट की या इंडिगो कलर की वेवलेंथ सबसे कम रहेगी। इसके अपोजिट चलता है फ्रीक्वेंसी। इसका मतलब रेड की फ्रीक्वेंसी सबसे कम, लेकिन वायलेट या इंडिगो की फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा रहेगी। फ्रीक्वेंसी ज़्यादा मतलब एनर्जी ज़्यादा, और वेवलेंथ ज़्यादा मतलब फ्रीक्वेंसी कम, एनर्जी भी कम। अभी यहाँ पर क्या हो रहा है, जैसे जैसे वेवलेंथ बढ़ती जा, कम होती जा रही है, वो वायोलेट की तरफ शिफ्ट हो रहा है, कुछ देर के बाद वो अल्ट्रा वायलेट में शिफ्ट हो जाएगा। इसका मतलब ये होता है कि आप लोगों ने अगर स्टोव देखा होगा घर का, तो जब वो रेड फ्लेम में रहता है तो उसकी गर्मी उतनी ज़्यादा फील नहीं होती, लेकिन जैसे ही वो ब्लू में शिफ्ट हो जाता है उसकी गर्मी हमको ज़्यादा लगने लगती है। यही रीज़न है कि रेड से लेके जब हम लोग ब्लू में जाएंगे तो वो ज़्यादा एनर्जी इमिट करेगा, ज़्यादा हीट इमिट करेगा, यही वो कलर दिखाते हैं। अभी एनर्जी डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होता, कैसे होता है ब्लैक बॉडी, अ, स्पेक्ट्रम में, वो देखते हैं। देखिए कुछ इंपॉर्टेंट फीचर हम लोगों को देखना पड़ेगा। सबसे पहला फीचर देखिए, पर्टिकुलर टेम्परेचर पे जो एनर्जी रहेगी corresponding to all the wavelengths is not equal. देखिए यहाँ पर क्या बोला गया है, अगर कोई टेम्परेचर फिक्स कर देते हैं हम लोग तो जो एनर्जी मिलेगी हमको उस पर्टिकुलर वेवलेंथ के लिए वो इक्वल नहीं होगी। हर एक टेम्परेचर के लिए जो मैक्सिमम एनर्जी है वो क्या करस्पॉन्ड करेगी, स्पेसिफिक वेवलेंथ। इसका मतलब जो हमको मैक्सिमा मिलेगा वो मैक्सिमा हमको एक स्पेसिफिक वेवलेंथ बताएगा, वेव की, अ, वैल्यू बताएगा। तो जो वेवलेंथ है उसको हम लोग डिनोट करेंगे लैम्डा एम से, और जो एनर्जी है उसको इमिट करेंगे, अ, इसको इंडिकेट करेंगे ई एम से। देखिए कैसे होता है, यहाँ पर देखिए पर्टिकुलर टेम्परेचर के लिए हमको ये पर्टिकुलर वेवलेंथ मिल रही है जो 500 से 1000 के बीच में है, और यहाँ पर देखिए ये पर्टिकुलर टेम्परेचर के लिए वेवलेंथ यहाँ पर आ रही है 500 के आसपास। इसका मीनिंग तो आपको समझ में आ ही चुका होगा कि जैसे पर्टिकुलर टेम्परेचर के लिए वेवलेंथ मैक्सिमा के लिए फिक्स रहेगी। ये मैक्सिमा दिख रहा है आपको, यहाँ पर एक मैक्सिमा दिख रहा है, यहाँ पर मैक्सिमा दिख रहा है। अभी हम लोग इसको अगर प्रेडिक्ट करने की कोशिश करें तो हमको ऐसा दिखेगा कि मैक्सिमा इधर शिफ्ट हो रहा है, इसका मतलब वो खुद का कलर चेंज कर रहे हैं। यही उसका मीनिंग है। पर्टिकुलर टेम्परेचर पे जो एनर्जी है वो सेम नहीं रहेगी। उसके बाद देखिए जो एरिया अंडर द कर्व है एनी टेम्परेचर का, वो हमको टोटल अमाउंट ऑफ एनर्जी देगा। देखिए एरिया अंडर द कर्व हमको देगा एट एनी टेम्परेचर, हमको देगा total amount of energy emitted per unit time per unit area. अभी इसको हम लोग अगर समझने की कोशिश करेंगे तो ऐसा दिखता है हमको, जैसे जैसे हम लोगों ने टेम्परेचर बढ़ते हुए देखा था वहां पर, तो एरिया जो था कर्व के अंदर वाला वो बढ़ते जा रहा था। इसका मतलब जैसे बॉडी का टेम्परेचर बढ़ेगा वो जो एनर्जी इमिट करेगी उसका क्वांटिटी भी बढ़ते जाएगा, और इसी को हम लोग बोलते हैं स्टीफन्स लॉ। स्टीफन्स लॉ ने भी वही बोला था, उसने बोला था E is proportional to T to the power 4। इसका मतलब टेम्परेचर बढ़ते जाएगा, एनर्जी भी बढ़ती जाएगी।
With increase in temperature the maxima becomes sharper. देखिए हम लोगों ने देखा है कि जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ते चला गया, आप इमेजिन कीजिए 5500 में क्या हुआ था, मैक्सिमा शार्प होते चला गया था। इसका मतलब उसका जो ब्रॉडनिंग था वो कम होते चला गया और वो शिफ्ट हो रहा था towards lower value of wavelength. वहाँ पर देखिए मैंने आपको पहले ही बता दिया था, वो रेड से लेके ग्रीन तक शिफ्ट हो रहा था, इसका मतलब उसकी वेवलेंथ जो थी वो घट रही थी। ऑल्सो जो एरिया अंडर द कर्व था वो बढ़ रहा था। इसका मतलब यही होता है कि अगर हम लोग टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो टोटल एनर्जी इमिटेड जो रहेगी वो इंक्रीज होगी और लैम्डा एम क्या होगा, डिक्रीज होगा। यहाँ पर एक ही बात हमको ध्यान में रखनी है, टेम्परेचर बढ़ेगा, मैक्सिमा, मैक्सिमा क्या होते जाएगा, शार्प होते जाएगा और शिफ्ट होते जाएगा लोअर वेवलेंथ की तरफ। देखिए टेम्परेचर बढ़ रहा है, मैक्सिमा शार्प हो रहा है, लोअर वेवलेंथ की तरफ बढ़ रहा है और एरिया अंडर द कर्व भी क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। इसका मतलब टेम्परेचर बढ़ेगा तो टोटल एनर्जी इमिटेड इंक्रीज होगी और लैम्डा की वैल्यू डिक्रीज होगी। अभी जो वेवलेंथ करस्पॉन्डिंग टू मैक्सिमा है, वेवलेंथ करस्पॉन्डिंग टू मैक्सिमा वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल रहेगी एब्सोल्यूट टेम्परेचर से। इसका मतलब टेम्परेचर बढ़ाइए तो वेवलेंथ घटेगी, टेम्परेचर घटाइए तो वेवलेंथ बढ़ेगी। इसका मतलब हम लोग ऐसा बोल सकते हैं lambda m inversely proportional to temperature या फिर lambda m proportional to one by T. इसका मतलब अगर हम लोग टेम्परेचर को एक साइड में लेके चले गए तो क्या मिलेगा हमको, lambda m into T is equal to constant. तो ये किसी साइंटिस्ट ने बोला गया है, इसको हम लोग बोलते हैं वीन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ। कौन से लॉ को, lambda m into T is equal to constant, उसको बोलेंगे हम लोग वीन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ। यही एक्सप्लेन करता है कि कलर जो है किसी हॉट बॉडी का वो चेंज क्यों होता है हीटिंग करने पर। आपने देखा होगा किसी बॉडी को अगर हम लोग हीट करते चले जाए तो पहले वो रेड कलर में आएगी, उसके बाद धीरे-धीरे उसका कलर ब्लू की तरफ शिफ्ट हो जाएगा और फिर एकदम वाइट हो जाएगा, जिसको हम लोग अल्ट्रा वायोलेट बोल सकते हैं किसी पर्टिकुलर लिमिट तक। यही रीज़न है, यही वीन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ है जो हमको बताता है कि किसी भी बॉडी को अगर हम लोग हीट करते चले जाते हैं तो उसका टेम्प-, कलर क्यों चेंज होता है। अभी ब्लैक बॉडी रेडिएशन को एक्सप्लेन करने के लिए रैले और जीन्स ने क्लासिकल मैकेनिक्स को यूज किया। देखिए कैसे। According to Wien's radiation law, Wien's का रेडिएशन लॉ बोलता है कि जो एनर्जी है, एनर्जी का फॉर्मूला आता है eight pi H C divided by lambda to the power five E to the power minus H C divided by K T lambda. इस फैक्टर को हम लोग याद रखेंगे, eight pi H C divided by lambda to the power five E to the power minus H C divided by K T lambda. लेकिन according to Rayleigh Jeans law, देखिए पहला जो लॉ बताया और वीन्स ने रेडिएशन का लॉ बताया, लेकिन रैले जीन्स ने जो इक्वेशन बोला वो रैले जीन्स का इक्वेशन था E lambda equal to eight pi divided by lambda to the power four into K T. यहाँ पर बाकी के टर्म नहीं है, हम लोग देख सकते हैं एच मिसिंग है, सी भी मिसिंग है, ई टू द पावर भी मिसिंग है।
अभी हाउएवर जो दोनों के दोनों इक्वेशंस है, देखिए कौन से दो इक्वेशंस थे, एक ये पहला वीन्स रेडिएशन लॉ का और दूसरा रैले जीन्स लॉ का। ये दोनों के दोनों इक्वेशन जो थे वो फेल हो गए to explain the entire spectrum of black body radiation. देखिए यहाँ पर प्रॉब्लम क्या आई, दोनों ने इक्वेशन बताए लेकिन दोनों के दोनों इक्वेशन ब्लैक बॉडी रेडिएशन को पूरे तरीके से एक्सप्लेन नहीं कर सकते थे। एंटायर स्पेक्ट्रम का मतलब क्या होता है, देखिए सामने वीन्स का जो लॉ था वो ओबे होता है सिर्फ शॉर्टर वेवलेंथ्स पे, और रैले जीन्स का लॉ ऑब्वियस है कहाँ पर ओबे होगा, लॉन्गर वेवलेंथ पे। हमको वैसे याद रखना है, वीन्स लॉ शॉर्टर वेवलेंथ पे अप्लाई होगा और Rayleigh Jeans law longer wavelength पे अप्लाई होगा। और अनदर इंपॉर्टेंट लिमिटेशन जो था क्लासिकल मैकेनिक्स का वो था failure to explain ultraviolet catastrophe. अभी अल्ट्रावायोलेट कैटास्ट्रोफ क्या होता है थोड़ा सा हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। आप लोगों ने बाढ़ आते हुए तो देखी होगी, जैसे जनरली हम लोग अगर नदी का पानी मेजर करने की कोशिश करते तो, करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, लेकिन जब बाढ़ आती है तो हम लोग उसको मेजर नहीं कर पाते हैं, तो उसको हम लोग अल्ट्रावायोलेट कैटास्ट्रोफ बोल सकते हैं। कैसे बोल सकते हैं, देखिए अल्ट्रावायोलेट कैटास्ट्रोफ क्या होता है। ऐसा देखा गया है कि जो large amount of energy emit होती है ब्लैक बॉडी से, कौन से रीजन में, हायर फ्रीक्वेंसी। हायर फ्रीक्वेंसी मतलब लोअर वेवलेंथ जिसको हम लोग बोल सकते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं अल्ट्रावायोलेट कैटास्ट्रोफ। अभी इसको हम लोग बाढ़ बोल सकते हैं एक तरीके से, क्योंकि यहाँ पर कोई भी लॉ फॉलो नहीं हो सकता। It can not be explain on the basis of classical mechanics. देखिए जो अल्ट्रावायोलेट कैटास्ट्रोफ है वो भी क्लासिकल मैकेनिक्स अच्छे तरीके से समझा नहीं सकता। इसको जो अल्ट्रावायलेट कैटास्ट्रोफ था उसको मैक्स प्लैंक ने क्वांटम थ्योरी के बेसिस पे समझाने की कोशिश की। और ये थ्योरी क्या बोलती है, according to this theory energy is emitted और absorbed in the form of small packets called as quanta. इस थ्योरी ने बोला है कि जो एनर्जी है वो इमिट होगी या फिर एब्जॉर्ब होगी छोटे छोटे पैकेट के फॉर्म में, जिसको हम लोग बोलेंगे क्वांटा। अभी क्वांटा क्या होता है देखिए, energy of each quantum is given by h nu. अभी यहाँ पर जो एनर्जी का छोटा पैकेट है उसको हम लोग क्वांटा बोल सकते हैं, और हर क्वांटम की जो एनर्जी है वो एनर्जी होगी एच न्यू, जहां पर एच मतलब होता है प्लैंक्स कांस्टेंट, न्यू मतलब होता है फ्रीक्वेंसी, ये वी नहीं है, इसको हम लोग न्यू बोलेंगे। Thus the total energy emitted or absorbed is integral multiple of h nu. अभी देखिए ये तो सिंगल क्वांटम की एनर्जी हो गई, लेकिन अगर हमको टोटल एनर्जी अगर निकालनी है तो ऑब्वियस है उस क्वांटम के कुछ पर्टिकुलर नंबर रहेंगे, और अगर नंबर रहेंगे तो उसको हम लोग इंटीग्रल बोल सकते हैं। और हर एक क्वांटम की एनर्जी एच न्यू होती है, इसका मतलब उसका जो इंटीग्रल रहेगा उसकी एनर्जी हो जाएगी integral multiple of h nu.
अभी देखिए based on this concepts Planck ने एक एक्सप्रेशन डिड्यूस किया energy radiated by black body. अभी देखिए इसके पहले हम लोग रैले जीन्स लॉ और वीन्स लॉ देख चुके हैं, लेकिन प्लैंक, प्लैंक ने ये कंसेप्ट यूज करके एक नया इक्वेशन बनाया वेवलेंथ के लिए, जो for, uh, at a particular wavelength lambda पर जो एनर्जी रेडिएट होगी उसका फार्मूला उसने नया बनाया। E lambda is equal to eight pi H C divided by lambda to the power five multiplied by one upon e to the power H C divided by K T lambda minus one. अभी यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं ये दोनों का मिक्सचर लग रहा है हमको, रैले जीन्स लॉ का और वीन्स लॉ का। देखिए कैसे expression for Planck's radiation law ये होता है। अभी ये तो हम लोग देख चुके हैं कि ये एक्सप्रेशन है प्लैंक्स रेडिएशन लॉ का। इसको हम लोग दो केसेस के लिए अप्लाई करने की कोशिश करेंगे जो वो फेल हो चुके थे। एक था लोअर वेवलेंथ के लिए और एक था हायर वेवलेंथ के लिए। देखिए कैसे एट अ शॉर्टर वेवलेंथ में क्या होता है, जब लैम्डा बहुत स्मॉल होगा तो जो एक टर्म होती है e to the power H C upon K T lambda, lambda बहुत स्मॉल है और ये डिनोमिनेटर में चला चुका है, जा चुका है, इसका मतलब ये वैल्यू बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, जो आंसर है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा और ये जो वैल्यू है ये कई गुना बढ़ जाएगी एज कंपेयर टू वन। अभी वन से बड़ा है इसका मतलब क्या होता है, इस एक्सप्रेशन की तरफ देखते हैं। ये जो फैक्टर आ चुका है ये फैक्टर वन से बहुत बड़ा है। अगर वन से बड़ा है तो इसमें से अगर फॉर एग्जाम्पल वन लाख में से अगर वन माइनस कर देंगे तो उसकी वैल्यू पर बहुत ज़्यादा असर नहीं पड़ने वाला। इसका मतलब यही होता है ये वैल्यू बहुत ज़्यादा होने के कारण इसमें से अगर वन माइनस भी कर दे तो भी हम लोग अप्रॉक्सीमेटली इसको इसी तरीके से कंसिडर कर सकते हैं, ये माइनस वन निग्लेक्ट हो जाएगा और ये जो है वैल्यू, ये वैल्यू ऊपर चली जाएगी और यहाँ पर नीचे पावर उसका पॉजिटिव था, अगर वो डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर में चली जाए तो उसका पावर हो जाएगा निगेटिव। तो इसलिए हमको नया इक्वेशन मिलेगा E lambda is equal to eight pi H C divided by lambda to the power five into e to the power minus H C divided by K T lambda. अभी ये जो इक्वेशन है वो इक्वेशन हमको वीन्स लॉ की तरह दिख रहा है, जो हमको अप्लाई करना होता है शॉर्टर वेवलेंथ के लिए। इसका मतलब शॉर्टर वेवलेंथ के लिए जो प्लैंक्स इक्वेशन है वो किसमें कन्वर्ट हो गया, वीन्स लॉ में कन्वर्ट हो गया। अभी केस नंबर टू देखते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं लॉन्गर वेवलेंथ। देखिए यहाँ पर क्या होता है, जब लैम्डा बहुत बड़ा होगा तो जो बायोनोमियल एक्सपांशन है किसका, e to the power H C upon K T lambda का। अभी यहाँ पर हमको एक बात ध्यान में देनी पड़ेगी, ध्यान में रखनी पड़ेगी कि हमको हर बार e to the power H C upon K T lambda ही लेना है। क्यों? क्योंकि हम लोग वेवलेंथ की बात कर रहे हैं और वेवलेंथ वाली टर्म यही पर आ रही है, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है as compare to lambda to the power five, इसलिए हम लोग इसको कंसिडर करके चलेंगे। इसको हम लोग अगर लार्जर वैल्यू के लिए कंसिडर करते हैं तो हम लोग उसके लिए बायोनोमियल एक्सपांशन यूज करेंगे, तो हमको एक इक्वेशन मिलता है e to the power H C upon K T lambda is equal to one plus H C upon K T lambda, और बाकी जो टर्म है वो बहुत छोटे रहेंगे एज कंपेयर टू वन, तो इसको हम लोग निग्लेक्ट कर सकते हैं। तो हम लोग जो नया इक्वेशन मिलेगा हमको वो इक्वेशन इस तरीके से मिलेगा। देखिए putting in above equation we get क्या मिलेगा, E lambda is equal to eight pi H C upon lambda to the power five as it is, और बाकी जो बची टर्म है वो ब्रैकेट में चली जाएगी one divided by one plus h c upon K T lambda. अभी देखिए यहाँ पर प्लस वन है, माइनस वन है, कैंसिल हो जाएगा, बचेगा सिर्फ h c upon K T lambda, यानी E lambda, neglecting the higher terms हमको मिलेगा E lambda is equal to eight pi h c upon lambda to the power five one upon H C divided by K T lambda. अभी ये जो के टी लैम्डा है वो डिनोमिनेटर के डिनोमिनेटर में है, इसका मतलब वो चला जाएगा न्यूमरेटर में, तो हमको नया इक्वेशन मिलेगा eight pi h c divided by lambda to the power five K T lambda divided by h c. अभी ये जो लैम्डा है और ये lambda to the power five है, ज़्यादा मैथमेटिक्स अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं, एक पावर इसका माइनस कैंसिल हो जाएगा, H C H C cancel हो जाएगा, हमको नया इक्वेशन मिलेगा eight pi K T divided by lambda to the power four. और अगर हम लोग एक लॉ याद करते हैं तो वहाँ पर ऐसा लिखा हुआ था eight pi divided by lambda to the power four multiplied by K T. This is Rayleigh Jeans law and it is obeyed at longer wavelength. और हम लोग शॉर्टकट में इसको बोल सकते हैं कि जो प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी है वो एक्सप्लेन कर सकते हैं phenomenon of black body radiation over the entire spectrum. अभी ओवर द एंटायर स्पेक्ट्रम क्यों बोला? क्योंकि वहां पर हम लोग लोअर वेवलेंथ से शुरू किए थे और हायर वेवलेंथ में जाके खत्म हुए, लेकिन दोनों जगह पर इसने अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया। यहीं पर हमारा पहला टॉपिक इंट्रोडक्शन और ब्लैक बॉडी रेडिएशन खत्म होता है। Thank you.